नमस्कार, आज शिवसेनेचे पक्षप्रमूख आणी महराष्ट्राचे माजी मुख्यमंद्री उद्दव ठाकरे यांचा वारदीवस है आणी 20 जून पासून उद्दव ठाकरे यांचा साथी राज्यकी बैडपैच सुरू असलेचा अपन सग्रेज बक्तो है राज्याचा मुख्यमंद्री पदावरूं त्याना पाय उतार भावलागलेले हा उद्दव ठाकरेंचा कार्किर दीतला सगल्यात खराब अशा सोरूपाचा हा कार्यकार आएका या पन समझुन घणाराओत पंडीत राजकुमार शर्मा यांचान कुनू पंडी जी अपला खुब-खुब स्वागत टाइम महराष्ट चे या विशेश मदे माधा थेट प्रश्न है कि 27 जुलाई इकोडी से साथ रोजी जन्मलेल्या बाला साइब ठाक्रे यांचा मुलाचा आणी शिवसेने चा पक्षप्रमुखांचा अच्छा जो वार्दिवस है अपन सग्रयात पहलें दा त्यानना शुबेच्छा देल्चे तो तुमी तैनना पहलें दा अशिर्वा द्यवाष्यम और आप हमेशा तंद्रुस्त रहें और ऐसे ही अपना जनम दिन जो है वो साधरा करते रहें आपकी धिरगायू हो यही हमारा अशिर्वाद है और विश्वा वेरी वेरी हैपी बर्ड़े पंडी जी उद्दव ठाक्रे हे माहराश्ट चा मुख्यमंत्री पधी विराजवा जाले होते 28 नोवेंबर 2021 ला और त्यानी 31 जून ला रातरी फेस्बूक वरून आपले पधाचा राजीना मा दिला त्या साथी त्यानी विदान मंडला मदे जान्याचे कश्टे की गेतले नाइत इतका त्यांचे जिवारी हे बंडल आगले होतो आत्ता प्रियंत शिवसे से ना 5 गजता मोठहा रूपात भूट लिए यह पनध प्रत्य फूटी नँतर किक्षिवासे नेला खूप मोठहा कसोटी चाल सामुरा जावा लागले है अतना सद्धय सद्या जो काल आए हाँ उभ्यार दखी नेस में चीफ मिनिस्टR महाराश्त के उभ्यवाराश्या उ 2019 को शाम को 6 वज कर 43 मिनट में धनू राशी में उन्होंने शपत विदि ली और उस वक्त राशी के हिसाब से उनकी उस दिन की अगर हम कुंडली बनाते हैं तो शुक्र की महादशा तब ही चल रही थी और सबसे बड़ी बात यह है शुक्र उनका धनू राशी में केतू और गुरू और चंद्रमा के साथ में विराज मान है यानि उस दिन की शपत विदि की कुंडली की बात कर रहा हूं मैं तो इसलिए वो जो काल होता है वो दो साल चार महीने और आठ दिन उसका एक पर्टिकुलर अवदी होती है जिस अवदी में वो आदमी जो है राईज करता है और शुक्र की बज़े से उसके साथ में गुरू बैठा हुआ है क्योंकि शुक्र राहू केतू और शनी जो है यह दैत्य ग्रह है और गुरू मंगल चंद्रमा और सूर्य जो है वो देव ग्रह है तो जब दैत्य ग्रहों के साथ में बैठे होते हैं तो डेफिनेटली आदमी की बुद्धी जो है वो कहीं न कहीं इस बात का आभास नहीं करती कि मेरे से कोई गलती हुई है या मैं कोई गलत दस बचकर 14 मिनट सीन घराशी में उनका जन्म हुआ है और उनकी कुंडली का जब मध्यन करते हैं तो चौते गर में गुरू और शनी वहां इकठे बैठे हुए हैं और उनकी गुरू की महादशा चल रही है 15-12-2012 से लेकर 28-6-2023 तक अभी गुरू में शुक्र चल रहा है तो मैंने अभी आपको बोला कि शपत विदी में भी अश्टम भाव में नीच में गुरू और शुक्र की युती और इनकी कुंडली में भी चौथे घर में चौथा घर मासेज का घर माना जाता है पबलिक का घर माना जाता है तो पबलिक के घर में भी कही न कहीं शनी और गुरू इकठे बैठे हैं गुरू की महादशा लगी हुई है और यह समझ लें कि ये दोनों ग्राहों की दुरुष्टी जो है उनके दसमे घर पे करम स्थान पर पढ़ती है और कहीं न कहीं उनके साथ में किसी न किसी तरह की ऐसी घटना होती है कि अपने छोड़ कर चले जाते हैं अपनों से उनको कोई न कोई गैर समझ हो जाती है और कहीं न कहीं उनको समाजिक प्रतिष्टा देखें क्योंकि वो समाज के घर में बैठे हो एं गुरू और शनी की विष्ट ये विष्योग का निर्मान करते हैं गुरू और शनी का विष्योग उनके समाज के घर में चौथे घर में मा के घर में बैठा हुआ है तो कहीं न कहीं वहाँ से जब वो केरियर के घर में को देखता है वो यूती देखती है तो कहीं न कहीं समाजिक प्रतिष्था मानसिक तनाओ और आपनों से उनको कहीं न कहीं गैर समझ उनकी होती है जिसके कारण मैं तो ये बोलूँगा कि जिसके कारण ये घटना भी हुई तर तो शपत विदी चा मुहरत चुकला मनों असा सगड़ा जाला कि तैंचा कुंडली में तो आपको वही वर्मन किया ना कि शपत विदी की कुंडली बनाई तो धनुराशी में और आप मुझे एक बार बताईए कि जब सनातन धरम में हिंदू प्रवुती के हिसाब से हम सू उगता है उदे होता है तो हम दर्शन करते हैं परणाम करते हैं सूर्य जब अस्त होता है तो उस वक्त लाव चोगडिया होता है सिद्ध मुहूरत भी होता है उन्होंने जरूर देखा होगा मगर सनातन पद्दती के हिसाब से मुहूरत पद्दती के हिसाब में मुहूरत के बहुत बड़े बड़े गरंत हैं उस पद्धती के हिसाब से शाम का मुहुरत जो है उसको हमारे सनातन धरम में जोतिश विज्ञान में वैदिक शास्तर में उसको अच्छा नहीं माना जाता क्योंकि अस्त हुआ हुआ सूर्य आपकी प्रतिष्ठा समाजिक प्रतिष्ठा आपकी बात सही है तो बिगाड के उपर में आपको एस्ट्रोलोजिकल कैलकुलेशन करके वर्नन कर रहा हूँ और राजेश जी एक बाद ध्यान से सुन लेजिए भाग्य जायते सर्वदाना पुरुशुम्ना कौशलम भाग्य से जीवन में बड़ा कोई नहीं है destiny plays its own role विक्षावाला चीफ मिनिस्टर बन जाता है और चायवाला प्राइम मिनिस्टर बन सकता है तो जब आपके भाग्य खराब होते हैं तो आपको याद होगा नर्सिमाहराओ को जेल जाना पड़ा था 1978 में इंदिरा गांधी को जेल जाना पड़ा था जब भाग्य आपका साथ नहीं देता है तो ये भाग्य इनका साथ नहीं दिया 12 एप्रेल से और 28 एप्रेल से गुरू और शनी की प्लेस्मेंट में बहुत बड़ा बदलाओ आया 12 एप्रेल और 28 एप्रेल से उनकी कुंडली में एक ऐसा गड़वराहट योग आया जिसको हम लोग आ कुंडली में विश्योग का निर्मान भी कह सकते हैं समझे ना और अगर हम एकनात की कुंडली के साथ ही में अध्यन करें तो 9 फरबरी 1964 धनूराशी धनूराशी के उपर भी साड़े सती चल रही है इसलिए उनको अभी तक सरकार बनाने में सफलता नहीं मिली है दो लोगों की सरकार है एक बार ध्यान रखिये तो उद्दव जी ने एक गलती की थी कि तीन पार्टियों की सरकार बनी महाविकासागारी बनी इसमें कोई NCP अच्छी है कॉंग्रेस अच्छी है वो सब नहीं मैं उसमें नहीं जाऊंगा यहां तक तो भाग्य की बात है तो मैं उसी के उपर जाऊंगा 9-2-1964 पांच बज़ के 30 मिनिट 17 में के एक छोटे से गाउं में एक नात्का जन्म हुआ आज के दिन राहू की महादशा उद्दव जी की कुरू की महादशा इनकी राहू की महादशा चल रही है राहू इतना प्रबल है एक नात्का एक बात ध्यान से सुनिए कि राहू की महादशा में आप इस बात के साक्षी है मनमोन सिंग की कुंडली में राहू की महादशा 2002 2002 में शुरू ही तो एक मात्र व्यक्ति एक मात्र जियोतिशी पंडित राजकुमर शर्मा थे जो बोल रहे थे कि अटल बिहारी बाचपई का इंडिया शाइनिंग जो है वो धूल में मिल जाएगा अगला प्रदान मंत्री मनमोन सिंग हो सकता है और आप लोगों ने इसको छा प्रवर्ती समराट मना देता है जब राहू की महादशा शुरू होती है तो राहू की महादशा में एकनाथ शिंदे ने जो कदम उठाया है उस कदम में उनको सफलता मिली है और आगे भी मुझे सफलता मिलती हुई दिखाई देती है अब उद्दव जी की कुंडली का जभ बहुत से कुछ लोग जा सकते हैं ऐसी है ऐसे उनके कुंडली में लिखा हुआ है देखिए आज के दिन तो असी प्रतिशत लोग तो एकनाथ शिंदे के पास चले गए जी अभी लोग बोलते हैं कि यह बीजेपी की गेम है किसी की कोई गेम नहीं होती है यहां पर गेम होत तेरा जुन को अधित्य ठाकरेजी का बड़े था त्या दिवशी एकनाथ चिंदेनी अधित्य ठाकरेजी भेडगेतली त्याना शुबेच्छा दिले त्याना बड़े गीब दिल आणी सग्रया गुष्टी नीट चाल ले होती है पर त्याच्या आधी 10 जुन ला राज्य स आधा जुन परियंत सा जो प्रावास आधा जुन ला सग्रयात मोठा भूकम पशाला तरह जो दहा जुन ते वीजुन परियंत सा जो काड़ा है त्या काड़ा मदे उद्धा ठाकरेंचा कुंडली काए बदल घड़े मैंने तो आपको पहले बताया ओ तो ऐसा है ना कि जब शनी बदलता है तो उसको शनी का मतलब है शने शने धीरे धीरे चलता है वो तो 28 एपरियल को चला तो तीन महीने में ऐसा समझिए चालीस से साथ दिनों में उसकी डिगरी बदलती है और बढ़ती रहती है पहले दस दिन में एक डिगरी में आता है उसके अगले बीस दिन में तीन डिगरी में आता है उसके अगले एक महीने के अंदर अंदर पांच ड तो कहीं न कहीं शनी ने दबाया और 12 जुलाई से वापिस शनी जो है आपको मालूम होगा कहीं न कहीं कुम्ब राशी शे मकर राशी में वापिस परिवर्तित हो गया तो इनकी अगर हम राशी चक्र बनाते हैं तो शनी यहाँ पर वापिस इनका जो है वो छटे गर में उसमें शनी और शुक्र जो है वो नेश्ट होते हैं कहीं न कहीं वहाँ पर आपके सेहत को भी तकलीफ देते हैं जो आपने वो दस दिनों की कहानी सुनी वो दस दिनों में से अक्चुल में एक महीना पहले से ही उनकी जो चाल है वो इनके प्रती नेगिटिव होती जा रही थी और प्रहार इनके ऊपर उस दिन हुआ जिस दिन एकनाथ छिंदे यहां से सूरत गए और सूरत से गोहाटी गए कहीं न कहीं बातावरन में जो विश घुला जो जिस तरह का बातावरन इनके तरफ नेगेटिब हुआ वो उन दस दिनों के अंदर अंदर और उसमें भी दे जाश ठिकानी आगेट उद्धव ठाकरे यहां स्वभाव कोणाचा तरी अपमान करावा कोणाला तरी घालून पाडून बोलावा असा नाही है पर गेला कही दिवसान बदे ते अनेक लोकान ना टोमने मारता है जला आपन ब्लेम करता है अहां तोमने मारता है क्यों आसा क कुंडली नुसार मानुस अशा काई शुका करत जातो कि जाचा मुले समुर्चा मानुस दुखाव तो आणी काई तरी बंड कराई उट्टो उठाव कराई उट्टो काई तरी भंडन करतो असा हूँ शक्ता है डैफिनेटली 1977-78 में इंदिरा गांधी ने वही गलती की थी और उनका जो गाए और बच्छरा का उनका जो चोन निशान था यानि जो सिंबल था वो फ्रीज हो गया था आपको याद होगा और उसके बाद उन्होंने हाथ एक नौ 1978 में उन्होंने हाथ का और कॉंग्रेस आई का गठन किया एक बाद ध्यान से आपको सुन लो तो गलति पाईसर कि जो आपके आजू बाजू वाले लोग होते हैं वो चम्चे चमाटे ज्यादा होते हैं वो आपको समझने ही नहीं देते कि क्या करना चाहिए और आपको बढ़काते हैं और गलतियां कराते हैं उद्दव ठाकरे तो सिरफ प्रांत में बठे या तो राष्ट की अगर आप 48 के 46 सीटे मिली थी उन दिनों। सबसे पहले तो उद्दव जी का जो सौम मेपन है, मैं बाला सभको हमेशा कहता था, कि उनका जो सौम मेपन है, जो उनकी सादगी है, वो लोगों को आउड़ेगी, लोगों को पसंद आएगी, अभी एक नेता के अंदर वो एग्रेशन होता है, जो उनमें शायद कम होगा, मेरे खुद के बहुत ही फेवरेट हैं, उद्दव जी, मैं आपको बावा के मंदिर में बैठा हूँ, सबसे ही बोलना हूँ, मेरे खुद के बहुत फेवरेट हैं, and I love him a lot, I wish you a birthday wish again, और यहां तक आपकी इस वक्त की कुंडली को अगर हम प्लेस्मेंट को देखें, सेलेस्टियल प्लानेट की प्लेस्मेंट उद्दव जी और शिवसेना वाले सारे मित्रों को मैं यहाथ जोड़ कर कहता हूँ, करोना काल के डाई से तीन सालों में खर्बोपती, मल्टी मिलियनर ने इस बात का हैसास किया, पर मानव आदमी की एक आदत है कि वो बहुत जल्दी भूल जाता है, इसलिए सबसे पहले उद्दव जी को अपनी सेहत का ध्यान लखना चाहिए, 15 नवंबर 2022 तक उनको सबसे पहले अपने सारे टेस्ट हर तीन महिने में कराते रहना चाहिए, हर महिने और क्योंकि उनको हार्ट प्रॉब्लम हुई थी अगर हमारे दर्शकों को याद है, हेल्थ के साथ साथ में उनको दूसरी सला, मैं राजनितिक सला नहीं दे सकता हूँ, एक उनको कश्ट निवारन पूजा, महा पूजा करानी चाहिए, श्रावन शुरू है, महा रुद्र, रुद्रा विशेक, भोले नात का कराना चाहिए, ओम तिंबकम यजामे, सुगंधिन पुष्टिवर्धनम, औरुबार कमी बवंदना, मित्यूर मोक्षी मामृतात, ये मंत्र पढ़ने मात्र से, इस मंत्र को साधने मात्र से, आपके उपर से मृत्यू जैसी घटना भी टल सकती है, बिमारी टल सकती है, आपके अपने लोग आपको वापिस आकर प्यार कर सकते हैं, मगर यहाँ पर अगले तीन महीने में और लोग भी ऐसे जा सकते हैं, जो आपको हैरान कर देंगे उद्दव जी, इसलिए यही एक समय है, इसका मन्थन करिए, उन लोगों को पहचानी है, जो आपके आजू-बाजू में सिरफ ड्रामा करते हैं, और आपको समझाने की बजाए भड़काते हैं, ऐसा हो रहा है क्या कुंडली के साथ, असा होता है तैंचा कुंडली? सबके जीवन में ऐसा होता है. नियाता है इते मुद्धाम कोणांचा नाउगेत नहीं है, पर नारायन राने असो, राष्ठाकरे असो, क्यों इतर कुंटे ही घटक, उद्धाव ठाकरेंचा अंगावर यो शक्तिल, असा वाटनार्या अनेक घटकानना दूर करनारी काही उद्धाव ठाकरेंची जवली मंदली है, बरुबर है, जयांचा मुड़े तैंसा राजे के वजन वाइडला ते मुख्य मंत्री पदापरें ता पुछे, अचे कही मंदली पर उद्धाव ठाकरेंचा संपर्व का तोड़ून, एकना शिंदेन कड़े जातील, असा बोल लो जातेल, यह कुंडली प्रमान जवल्ची का इस चाहिए, अचे को लोग जो जो आपको अश्चर चकित कर देंगे, कि यह आदमी तो सोचा नहीं था जाने का, आपने देखा हुआ कि जैसे लोग जाने लगे, रवी फातक महा पर गए, सूरत में उसके बाद रोशिंदे का पास चलेगे, बिलीन नार्वे कर उनके साथ, तो किसी के ऊपर भी, क्योंकि जब ग्रहदशा खराब है, तो उसमें फिर कोई भी हो सकता है, और आपके नजदी की लोग जो है, आपके साथ बैठ कर, हो सकता है कि आप ही की बात को बाकी उधर पहुंचाते हों, और आपको नुकसान करने की कोशिश करते हो फेबरेरी दो हजार बाईस के दिन और अक्टूबर दो हजार एक्कीस के टाइम, चब मैंने ये बविश्यवनी की थी कि ये सरकार गिरेगी, आपने बहुत से बहुत सी जगा पे बोला कि तंतो तंत खरी ठरली, तो मेरा मेरी बविश्यवनी अच्छी खरी, अच्छी निक और मैं तो ये चाहता हूं कि शिवसिना का वापिस उदे हो, शिवसिना वापिस महाराष्ट के लिए, राष्ट के लिए अपना भगवा फहराए, और आगे बड़े पंडित छ महाराष्ट राष्ट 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 राचकुमार शर्माट समानाले हो ते कि अजून वेल संपलेला नहीं है तुम्ही थोड़ब थांबा आणि बगा काय होता है आणि अपला सग्ड़य नमाईते है राजभवन मदे पत्रगार परिशदे मदे पत्रगार परिशद सुरू अस्तानाच देवेंद्र फड्नविसाननी तो सग्ड़यात मोठा राजक की बॉम टाकला होता आणि मुख्यमंत्री एकना चिन्दे होतील असा महतले होता पंडिजी माजा आता सग्ड़यात महत्वाचा प्रश्ण शिवसेने मदे आज परियंत चा चपन्न वर्षा चा इतिया सातली उभी फूट पड़ली है शिवसेने तुन गेलेले कि वा बाजु प्रशाद नितिश कुमार के साथ सरकार मना सकते हैं तो डेफिनेटली अगर जीवन में कभी बाला सब होते या ना होते कभी ये विचार किसी शिवसेना के सहनिक के मन में नहीं आया था कि शिवसेना कभी कॉंग्रेस और NCP के साथ सरकार मनाएगी मगर बनाई क्योंकि भग आगे अपना काम करता है आपको मैं यहां पर एक बात बताना चाहता हूं कि 28-11-2019 को शपत बीदी हुई और 28-10-2019 के एक कारकरम में मैंने ये बोला था कि एकनत शिंदे आगे जाकर 2022-2024 में मुख्यमंत्री बनेंगे उस वीडियो के उपर हजारों लोगों ने करोडों लाक लोगों ने टिक किया तो आपके माध्यम से भी मैंने जब ये बोला कि ये अभी तक कुछ भी हो सकता है तो एकनत हाँ और आगे आने वाले दिनों में अल्टा पल्टी भी हो सकती है मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री हो सकता है नवंबर तक एक बात ध्यान रखिए ये मैं आपके सामने करना चाहता हूं मगर अब उद्दव जी की बात करें तो नवंबर तक उनको कहते हैं कि समझ समझ कर पाउल उचलना चाहिए ध्यान से हर चीज को समझना चाहिए किसी भी तरह से कठोर वचन या किसी भी तरह से जो शेवसेना के औरीजिनल जो शेवसेनिक स्टाइल है उसमें नहीं अपने अपना विचार अपना चरितर जो उनका है सौम्य सुन्दर साफ उसी तरह रखना चाहिए और कहीं न कहीं आगे आने बाले दिनों में नवंबर तक मैं बहुत सी चीजें ऐसी देखता हूं जो आपने भी नहीं सोची है और ये कुंडली ब इसलिए 28 नुवंबर तक कुछ भी पॉसिबल है बुजवल के साथ जो लोग गए उनमें से 80% लोग वापिस आ गए आपने जो प्रस्ण किया उसका उत्तर दे रहा हूं मैं उनमें से भी लोग वहाँ पर जा सकते हैं उनके उपर नजरगार कर रखिये और कोई आदमी आपके पास आकर आपकी अगर चमचागिरी करता है आपके साथ लुलू पोपू करता है डॉंट लिसन टू हिम लुक एट यूर हरोस को आपके बाजू में बैठा हुआ आदमी आपको दगा दे कर चला गया आप देखिये कितने 10 से 15 लोग तो ऐसे हैं जो आपको मिल कर गए और उसके बाद में गौटी चले गए प्रमोद महाजन ने कभी विचार भी नहीं किया होगा कि उसका भाई उसको गोली मार देगा तो इस बात इन सब सब घटनाओं को अपने दिमाग में रखिये और महामतुंजे कष्ट निवारन महापूजा का योजन करिये जिससे बोले नात आपके सब कष्ट दूर करें पॉसिबल है आगे आने वाले दिनों में पार आप एक ही टेवल पर बैठ कर बापिस बहुत से आपके नेता आपका मार्गदर्शन लें य चालीज दिवस चांगले नाइए अस पंडित राजकुमार शर्मा संकत है पड़ तरी ही एक आशेचा किरण घेऊना अपन अपला आयुशा जगाई चास्तव मक्ते अपला असुद्या क्यों उद्दव ठाकरें चासुद्या सगले नी प्रहतना कराई चासा पंडिजी त्यांचा सक्का भाव राज ठाकरे हा येनार्या काला मदे त्यांचा जवल येईल अस तुम्हाला वाट्टका आणि ह्या सगल्या गुष्टी एक तार्खेला जी सर्वोच्चा नहला मदे जी केस आहे कि वा जो खटला सालो है त्याचा वर बर्याज गुष्टी तो द्याकरे असल और बर्यांचा के होना वा ये जी कमधरने पर गुष्टी एक टेरा से ये वहला मदे तो राज ठाकरे का उद्धेकाल शुरू हो गया है राज ठाकरे की मकर्राशी है ड़ब भी शनी वकरी होता है बारा जुलाई को शनी वकरी होता है तो definitely इन सारी घटनाओं का राजधाकरे को सबसे ज्यादा फैदा होने वाला है ये possible है कि अगर कहीं कोई रास्ता नहीं निकला तो एकना च्छिंदे जो है मनसे की डोर पकड़ ले पंडित जिक काय बोलता है तुम्हें सुन लीजिए मनसे की डोर पकड़ ले अब आपने इधर ही रुख जाते हैं मनसे की डोर पकड़ ले राजधाकरे तीन साल के बाद क्योंकि उनकी विशनी की महादशा चल रही है उपर से साड़े सती चल रही है पिछले दस सालों में राजधाकरे के साथ क्या-क्या हुआ आपको भी पता है तेरा विधायक से एक रह गया छे कार्पोरेटर से दो रह गये अपनी तबियत खराब हुई अपनी कमर का उपरेशन हुआ उनकी धर्म पत्नी के उपर भी एक चोटा सा एक्सीडेंट हुआ और अब अब उनके उपर खुशियों की बचार हो रही है उनको पोता हुआ उन् एक साल के अंदर अंदर एक नया ठाकरे का स्वरूप वैसे भी लोग उनमें बाला साब को दिखते हैं वैं एक नए स्वरूप में अपना किर्तिमान स्थापित करेंगे और आपके शो के माध्यम से मैंने एक बविश्यवनी की थी कि हिंदुत्वाचा बाला साहिवन चा व अधित्य चाहिए माला एक गुष्ट समझून गई चे तुम्ही एका बाजूला असा मन्ठाए कि राश ठाकरेंचा उद्वाच्वाच बाद करेंगे दूसर्ड़ शुरू जाला दूसरे बाजूला तुम्ही असा मन्ठाहिए कि उद्धव ठाकरेंचा काल खराब है पंड ते पक्षवाच उती नहीं है शिवसेना डूबने वाली नहीं है शिवसेना ही रहने वाली है मगर उसके सामने जब एक पहाड खड़ा हो जाता है तो बापिस उबरने के लिए सालों लग जाते हैं शिवसेना ठाकरे के साथ ही है और एकनाथ हो या दिपक केसर कर हो किसी ने भी यह नहीं बोला कि हम बाला साब के छिश्य नहीं है किसी ने भी ये नहीं बोला कि हम शिवसेनिक नहीं है भगवा फटका आज भी हमारी जान है भगवे में लिपटकर मरना हमारे जीवन का उदेश्या है वो लोग चालीस लोग पचास लोग आपके बोल रहे हैं तो कभी आज के दिन सोच समझ नवंबर तक पकड़कर अगर उद्दव जी चलेंगे तो डेफिनेटली किसी भी तरह की कोई चिंता की बात ही नहीं है यह लोग तो आज भी बोल लें कि बाला साब हमारे उद्दव जी अधित्य ठाकरे नवर बोलना रात मला महीती है पन आता अपली वेलई पूर्ण होते त्या आधी मला एक गोष्ट तुम्हाला विचाराई चे उद्दव ठाकरे यानि आज त्यांचा वार्दिवसा चा पुद्ध त्या मुले माझोड़ जास्ती पईशे मिलें बहां ही प्रसिद्ध तस दोंड़ा मेंove अधा चारक गशांचे माजे वल्लई काइल अदानी क्यों अंध कंडलिंस क्यों कि भावर्द सुनड़ाज कंदीव कंद आ कि पी siamo आंता है प्रेमीन विचारे। सबसे पहले तो उद्रव जी आपको एक बात की बधाई देता हूँ कि जो परसों औरंगावाद आदिते गए उनको जिस तरह से लोगों ने प्रतिसाद दिया प्रेम किया उससे ये साफ नजर आता है कि आपके जितने भी कार्य करता हैं वो आज भी बाल ठाकरे और उद्दव ठाकरे को ही अपना देवत मानते हैं और उन्होंने अधित्य ठाकरे को सिर पे उठा लिया आपके आजू बाजू में जो लोग हैं आपके कार्य करता आज भी आपके साथ हैं हजारों लाखों की करें महामितुंजे मित्यु संजीवनी और कश्ट निवारन की एक महापूजा करें ताम कि आपका स्वास्थ भी अच्छा रहे और शिवसेना भी बची रहें कहीं न कहीं यहां पर पॉसीबिलिटी हो सकती है कि नोवंबर तक आपको काफी समस्यों का समाद सामना करना पर सकत पंडि जी यह सग्राय आडचनीचा दिवसान मदे रश्मी ठाकरे आणी आदित्य ठाकरे यहां चा वर उद्दाव ठाकरेंचा सग्राय जास्त भरवसा अचना रहे और तेंचा वरसते आवलंबुदी न अचना होई आधित्य ठाकरे हे आपले वडिलानना त marrow कार्ण बुलांचा पराक्रम बदल क्यों मुलांचा सिक्षण बदल मुलांचा गुष्टी बदल देखिंग लिए व्यक्ति चा कुंडली मदे आप लहा कहीं गुष्टी संदू शक्ता असा तुमीं सग्री जोतीश मंदली मनत सता काई संग्ते कुण्डली तीन साल के अंदर एक बात पॉसिबल है जो मैंने आपने मुझे एक सवाल बीच में किया था, कि तीन साल के बाद राज ठाकरे और शिवसिना एक हो सकते हैं, एक, दूसरी बात यह है, हाँ, दो हजार पैटीस तक गुरू की महादशा अधित्य ठाकरे के उपर लगी है, मैंन अपना रिमोट कंट्रोल चलाया था, उद्दव जी ने पहली बार ये साहस किया और मुख्यमंत्री बन गए, और राज ठाकरे भी कलको अगर आगे आते हैं, तो राज ठाकरे के मन में मुझे नहीं लगता कभी मुख्यमंत्री बनने की चाहत होगी, वो एक रिमोट कंट्र की तरह ही आगे अपने लोगों को आगे बढ़ाएंगे, यहां तक बात करें, पहली बंडखोरी की ये बंडखोरी जो है वर्टिकल हुई है आपने जो बोला, इस बंडखोरी से बच कर रहना पड़ेगा, इस बंडखोरी के उपाए सोचने पड़ेंगे, जब आदमी को ब वो पचास लोग तो यही कह रहे हैं कि हमारी शेफसेना है, हम शेफसे नहीं, इसलिए समय अनुकूल ना हो तो शांती से बैठिये, पेट खराब हो तो वरत रखिये, यह चीजें जो हैं यह बजुर्गों ने बोली हुई है और सोच समझ कर चलिये, तो नुवंबर तक ध् पंडित राजकुमार शर्मा तेहं चांती समय जोसाना है, हम यह बजुर्गों नाही। तितकेज भरबराटी चे दिवस येवु शक्तर अर्थात पंडित राजकुमार शर्मा यानी एकोंटीस जून चा माझा कारेक्रमात केलेली भविश्यवानी ही अगदी आश्चरिय कारक्रित्या खरीठर लेली है आश्परियन तमी तेंचा बरुबर जेजे शो केले त्या मधे त्यानी व्यक्त केलेली अनेक गोष्टी खर्याठर ले आडि त्यातले अगदी जाता जाता सांगाईचा तर नरेंदर मोदीन चा पंतप्रदान होन शिवसेना प्रमुखांच या अपल्या मधे नश्न आणी त्यान अंतर अगदी परवा मम्ता बैनर जेतर आहेस थीतर राजके भविश्यवानी उती अगदी परवाच कि त्याने असमदलो तो उद्दव ठाकरे यांचा बरुबर बंड केलेले एकना चिंदे हेजरी उप मुख्य मंत्री जालेतरी ते मुख्य मंत्री होँ शक्ता कि वह आश्यरिय कारक काईतरी होँ शक्ता आणि निमक तेज जाला पंडिजी तुमची भविश्यवाणी आणि तुमचा वर देवादिकांच असलेला अशिर्वाद असाच कायम रहो दे आणि तुमचा वेलो वेली महराश्ट्रातिल जनतेला मारगे दर्शन मिलो दे धन्यवाद